नमस्कार, आज हम हिन्दी वर्णमाला स्वर और व्यंजन के विषय में विस्तार से चर्चा करेंगे। हिंदी भाषा को सीखने, बोलने व लिखने के लिए स्वर और व्यंजन का ज्ञान होना अति आवश्यक है। हिंदी भाषा हिंदी भाषा का जन्म संस्कृत भाषा से हुआ है। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है, इसलिए हिंदी भाषा को नागरी और देवनागरी के नाम से भी जाना जाता है। भाषा संस्कृत के भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना। भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि है। इस ध्वनि को वर्ण या अक्षर कहते हैं, जैसे अ, क, ख, म, प, च आदि, जिसके टुकड़े न किए जा सके। एक बच्चा शुरू में अपने मुख से ध्वनियाँ ही निकालना सीखता है, जैसे अ, म, प आदि। वर्णमाला वर्णों के व्यवस्थित या उच्चारण समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण हैं, जो स्वर और व्यंजन से मिलकर बनते हैं। स्वर ग्यारह होते हैं और व्यंजन इकतालीस होते हैं। स्वर स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण मुख से बिना किसी रुकावट या स्वतंत्र रूप से होता है, जिसमें वायु मुख से बिना किसी रुकावट के बाहर निकलती है। स्वर ग्यारह होते हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ए, ओ, औ। ये ग्यारह स्वर हैं। स्वर की मात्राएं होती हैं, व्यंजन की मात्राएं नहीं होती। स्वरों की दस मात्राएं होती हैं, अ की मात्रा नहीं होती। स्वरों की मात्राओं को व्यंजन के साथ प्रयोग किया जाता है। यहाँ स्वर की मात्राओं का व्यंजन के साथ प्रयोग करके दिखाया गया है। क, क के साथ आ की मात्रा का, क, क के साथ छोटी ई की मात्रा की, क, क को बड़े ई की मात्रा की, क, क को छोटा उ कु, क, क को बड़ा उ कु, क, र, क, क को री की मात्रा क्री, क, क को ए की मात्रा के, क, क को बड़े ए की मात्रा कै, क, क को ओ की मात्रा को, क, क को बड़े ओ की मात्रा कौ। ये दस मात्राएं हैं जो व्यंजन के साथ प्रयोग की गई हैं। री, री संस्कृत का शब्द है जिसका प्रयोग तत्सम शब्दों में होता है, जैसे ऋषि, मृत्यु, नृत्य, कृपा आदि। स्वरों के प्रकार। स्वर तीन प्रकार के होते हैं। उच्चारण के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं: ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर को मूल स्वर भी कहते हैं। इन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है। इन स्वरों के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है। ये छोटे होते हैं। इनकी संख्या चार है, जैसे अ, इ, उ, ऋ आदि। दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से अधिक समय लगता है। इसमें दो मात्राओं का समय लगता है, जैसे अ प्लस अ बराबर आ। इनकी संख्या सात होती है। ये बड़े होते हैं। आ, ई, उ, ए, ए, ओ, औ आदि। प्लुत स्वर। इन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से तीन गुना अधिक समय लगता है, जैसे ओम, हे राम। इनके प्रतीक के रूप में तीन लिखा जाता है। उच्चारण के आधार पर ग्यारह स्वर होते हैं, लेकिन लेखन के आधार पर तेरह स्वर होते हैं। इसमें ग्यारह स्वर के अलावा अंग और अंगहें भी शामिल हैं, जिन्हें अयोगवाह वर्ण कहते हैं। अयोगवाह वर्ण वे वर्ण होते हैं जिनकी गणना न तो स्वरों में होती है और न ही व्यंजनों में होती है। इन्हें केवल चिन्हों से प्रदर्शित किया जाता है। अंग। अंग को अनुस्वार कहते हैं। इस वर्ण का उच्चारण करते समय हवा केवल नाक से निकलती है, जैसे गंगा, हंस, अंगूर आदि।
विसर्ग। अंग अंगह को विसर्ग कहते हैं। इस अयोगवाह ध्वनि का उच्चारण करते समय मुख से ह की ध्वनि निकलती है, जैसे प्रातः, अतः, फलतः आदि। इस विसर्ग का प्रयोग अधिकतर संस्कृत में होता है। व्यंजन। व्यंजन उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है। प्रत्येक व्यंजन में अ की ध्वनि छिपी होती है, जैसे क प्लस अ। क के यहाँ क के नीचे हलंत है तो इसका मतलब यह होता है कि क आधा है और अ पूरा मिलकर अ क बनता है। ख, ख के नीचे हलंत प्लस अ बराबर ख। हिंदी वर्णमाला में इकतालीस व्यंजन हैं जो इस प्रकार हैं। क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, फ, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, श, त्र, ज्ञ, श्र। ये क से ज्ञ तक इकतालीस व्यंजन हैं। व्यंजन के प्रकार। उच्चारण के आधार पर व्यंजन पांच प्रकार के होते हैं। Sparsh Vyanjan, अंतस्थ व्यंजन, आगत व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। प्राणत्व के आधार पर व्यंजन दो प्रकार के होते हैं, Alap Pran, Maha Pran. स्वर तंत्री में कंपन के आधार पर व्यंजन दो प्रकार के होते हैं, अघोष, सघोष। उच्चारण के आधार पर व्यंजन पांच प्रकार के होते हैं। Sparsh Vyanjan. ये व्यंजन मुख के विभिन्न भागों, गले से मुख तक, कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ स्थानों में जिह्वा के स्पर्श से बोले जाते हैं। इनकी संख्या पच्चीस होती है। इसमें क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग शामिल हैं।
क वर्ग कंठ से बोले जाते हैं। क, ख, ग, घ, ड़। च वर्ग तालु तालव्य से बोले जाते हैं। च, छ, ज, झ, ञ, य। ट वर्ग मूर्धा मूर्धन्य से बोले जाते हैं। ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग दंत से दंत्य से बोले जाते हैं। त, थ, द, ध, न। प वर्ग ओष्ठ्य होठ से बोले जाते हैं। प, फ, ब, भ, म। ये पच्चीस Sparsh Vyanjan हैं। इनको याद करने का आसान तरीका है कचट तप वर्ग करके याद किया जाता है। कचट तप। इसके अतिरिक्त ड, ढ को द्विगुण व्यंजन और उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं। इसमें ड के नीचे बिंदु और ढ के नीचे बिंदु है। अंतस्थ व्यंजन, ये व्यंजन अंतःकरण से उच्चारित होते हैं। यहाँ अंतःकरण से मतलब है अंदर की आवाज़, भीतर की आवाज़। इनकी संख्या चार होती है जो इस प्रकार है: य, र, ल, व। नंबर तीन, आगत व्यंजन। ये व्यंजन उर्दू और अंग्रेजी भाषा के शब्दों को हिंदी भाषा में प्रयुक्त करने के लिए बना है। इनका उच्चारण करने के लिए हिंदी में कोई लिपि चिन्ह नहीं है, इसीलिए इन्हें लिखने के लिए हिंदी के व्यंजनों के नीचे बिंदु लगाया जाता है। यह बिंदु नुक्ता कहलाती है। इनकी संख्या दो है जो इस प्रकार है: फ, ज। जैसे उदाहरण फादर, फेल, ताजा, न्यूज आदि। ऊष्म व्यंजन। ऊष्म का अर्थ गर्म है। ये वह व्यंजन हैं जिनका उच्चारण करते समय मुख से गर्म वायु निकलती है। इनकी संख्या चार है जो इस प्रकार है: श, श, स, ह। संयुक्त व्यंजन। संयुक्त का अर्थ है जोड़ना। ये वे व्यंजन हैं जिनमें दो व्यंजन आपस में जुड़े होते हैं। ये इनकी संख्या चार है। जैसे क, क के नीचे हलंत प्लस श बन गया क्ष, श क्षत्रिय। क आधा श पूरा बराबर है श, जैसे नक्षत्र।
त, त के नीचे हलंत प्लस र बराबर त्र, जैसे नक्षत्र। ज, ज के ज, ज के नीचे हलंत प्लस य बन गया ज्ञ, जैसे ज्ञान। श्र, श, श के नीचे हलंत प्लस र बराबर श्र, जैसे श्रमिक, परिश्रम आदि। इसमें क के नीचे हलंत है, मतलब क आधा है। जिस भी व्यंजन के नीचे हलंत होता है तो वह व्यंजन आधा होता है। प्राणत्व के आधार पर व्यंजन दो प्रकार के होते हैं। यहाँ प्राण का अर्थ व्यंजनों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली हवा और वायु से है। अल्प प्राण जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु की मात्रा कम होती है, सांस कम लगती है, हवा कम निकलती है, उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा स्तंभ अल्प प्राण है, जैसे क वर्ग का क, ग, ड, च वर्ग का च, ज, य, ट वर्ग का ट, ड, ण, त वर्ग का त, द, न, प वर्ग का प, ब, म। इसके अतिरिक्त अंतस्थ व्यंजन य, र, ल, व और द्विगुण व्यंजन ड भी इसमें शामिल होते हैं। महाप्राण जिन व्यंजनों व्यंज जिन व्यंजन वर्गों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली हवा की मात्रा अधिक होती है, अधिक हवा लगती है, सांस अधिक लगती है, उन्हें महाप्राण कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का दूसरा, चौथा स्तंभ महाप्राण है। क वर्ग का दूसरा ख और चौथा घ, च वर्ग का दूसरा छ और चौथा झ, ट वर्ग का दूसरा ठ और चौथा ड, त वर्ग का दूसरा थ और चौथा ध, प वर्ग का दूसरा फ और चौथा भ महाप्राण है। इसके अतिरिक्त संघर्षी व्यंजन श, श, स, ह और द्विगुण व्यंजन ड भी इसमें शामिल हैं। स्वर तंत्री में कंपन के आधार पर व्यंजन दो प्रकार के होते हैं, अघोष, सघोष। अघोष जिन ध्वनियों का उच्चारण स्वर तंत्रियों में कंपन के बिना होता है उन्हें अघोष कहते हैं।
प्रत्येक वर्ग का प्रथम द्वितीय व्यंजन अघोष है। क वर्ग का क ख, च वर्ग का च छ, ट वर्ग का ट ठ, त वर्ग का त थ, प वर्ग का प फ और श स श ये अघोष हैं। इनकी संख्या तेरह है। सघोष। जिन ध्वनियों का उच्चारण स्वरतंत्रियों में कंपन के साथ होता है उन्हें सघोष या घोष भी कहते हैं। प्रत्येक वर्ग का तृतीय, तीसरा, चौथा, पांचवा व्यंजन सघोष है। जैसे क वर्ग का ग, घ, ड, च वर्ग का ज, झ, ण, ट वर्ग का ड, ढ, ण, त वर्ग का द, ध, न, प वर्ग का ब, भ, म और य, र, ल, व, ह ये सघोष हैं। सभी ग्यारह स्वर भी सघोष हैं। सघोष की संख्या इकतीस है। नासिक्य व्यंजन। वे व्यंजन जिनका उच्चारण मुख और नाक दोनों से होता है उन्हें नासिक्य व्यंजन कहते हैं। जैसे ड, ण, य, न, म को नासिक्य व्यंजन कहते हैं।